तभी तो मेरा दिमाग हो रहा गरम, इनकी सोच इतनी नीच, इनको आती न शर्म। तभी तो मेरा दिमाग। हेलो फ्रेंड्स, मैं Guru Bhai Hindi रैपर। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपसे बात करने वाला हूँ FLStudio के अंदर vocals की noise रिडक्शन के बारे में। मेरे पास एक रैप वोकल है जिसके अंदर बहुत ज़्यादा noise है, कुछ कुछ क्रैकल्स के साउंड भी है, पर हम noise के ऊपर वर्क करेंगे तो आपको noise हटाना मैं बताऊंगा। तो चलिए हम पहले वोकल को हल्का सा सुन लेते हैं। पहले noise को मैं सुना देता हूँ। अगर आपने Headphones लगाए हैं तो आपको ज़्यादा डिटेल में सुनाई देगा। ये है noise. अब आपको थोड़ी सी वोकल सुना देता हूँ कि यहाँ पे कैसी वोकल है।
लड़ लेगा क्या? लड़ेगा लड़ेगा नहीं लड़ेगा लड़ेगा।
काफ़ी ज़्यादा ये noise है, एक बार आप दोबारा चेक करो।
लड़ लेगा क्या? लड़ेगा लड़ेगा नहीं लड़।
ओके, अब मैं इस वोकल को एडिट करने के लिए एडिट इन audio editor में जाऊंगा, यानी कि edision के अंदर। चलिए वोकल के ऊपर मैं डबल क्लिक कर लेता हूँ। फिर जहाँ पर वेव्स है यहाँ पर मैं राइट क्लिक करूँगा, एडिट इन audio editor. अब आप देख सकते हैं मेरे पास ये खुल के आ गया है पूरा का पूरा वोकल का चार्ट एक तरह से। मैं इसके अंदर सेलेक्ट करूँगा सिर्फ उस पार्ट को जहाँ पर सबसे ज़्यादा noise है। आपने सुन लिया है noise है, यहाँ पर क्रैकल की साउंड भी है, पर मैंने noise को सिलेक्ट किया है। इसके अंदर कोई वोकल आपको सिलेक्ट नहीं करनी, जस्ट noise सेलेक्ट करनी है जो कि आपका सॉफ्टवेयर उसको डी noise करेगा। यहाँ पर आप ब्रश का टूल देख रहे हो, यही है हमारा टूल जो डी noise करेगा। क्लिक करते हैं लेफ्ट। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं सेटिंग्स कुछ नहीं मैंने छेड़ा हुआ, डिफ़ॉल्ट सेटिंग है। जस्ट एक्वायर पे जाऊंगा, एक्वायर noise प्रोफाइल। हल्का सा टाइम लिया, जस्ट अ सेकेंड, जो कि आपके कंप्यूटर के Processor पर डिपेंड है। अब मैं पूरा का पूरा सिलेक्ट कर लूँगा इसको। ये मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ लेफ़्ट क्लिक दबाकर, पूरा सिलेक्ट हो गया। वापस ब्रश पे जाएंगे, लेफ़्ट क्लिक दबाएंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं हल्का सा चेंज आया है इसके अंदर। जो ग्रीन पार्ट है ये है आपका पूरा का पूरा डी noise करने के लिए, यानी कि जो थ्रेशोल्ड का पार्ट है वो चीज़ है ये, जो कि ये दबाएगा, यानी कि नीचे से ऊपर की साउंड को। जो नीचे होती है वो ज़्यादातर noise होती है, ऊपर वाले पार्ट के अंदर ही हमारी vocals होती है। अब मैं एक्वायर के ऊपर क्लिक नहीं करूँगा, अब मैं क्लिक करूँगा एक्सेप्ट के ऊपर। प्रीव्यू लेना है तो प्रीव्यू भी ले सकते हो कि इसके अंदर कैसी क्लीनिंग आई है। जस्ट हम प्रीव्यू ले भी लेते हैं।
Hey, she got it.
तो आप देख सकते हैं डेमो मिल गया, तो एक्सेप्ट करते हैं।
इसने हल्का सा टाइम लिया, सीपीयू पे डिपेंड है। मेरा Mic भी बंद हो गया था कुछ सेकंड के लिए क्योंकि सारी पावर ये कंज्यूम कर रहा था। चलिए अब इसको हम इससे बाहर निकाल लेते हैं। इसको हमने यहाँ ड्रैग कर देना है। ड्रैग करने के लिए हमने जिस टूल का यूज़ किया है वो यहाँ पर इस तरह से आपको दिखाया जा रहा है। जहाँ पर भी इस तरह से छोटा सा बॉक्स आएगा एक एरो के साथ, उसको समझ लेना कि यह होल्ड करने को बोल रहा है। होल्ड दबा कर रखने को होता है, दबा के रखना है आपको और आपकी vocals को बाहर ड्रैग कर देना है और आपकी vocals बाहर आ जाएगी। अब इस सॉन्ग को सुनना है, अपने वोकल के हिसाब से मर्ज करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर थोड़ा सा गैप है, फिर यहाँ से शुरू है, तो मैं इसको थोड़ा बराबर कर देता हूँ। अब मैं ऊपर वाली वोकल को बंद कर देता हूँ और जस्ट इसको सुनता हूँ।
लड़ेगा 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 लड़ लड़
ठीक है, इसके अंदर noise सुनते हैं।
लड़ेगा लड़े
दोनों के अंदर ज़मीन आसमान का फ़र्क है।
लड़ लड़ लेगा क्या? लड़ेगा।
नीचे वाली जो वोकल है उसके अंदर जस्ट हल्की सी एक विसल की साउंड आ रही है, वो मैं एडिटिंग से इरेज कर दूंगा और क्लीन हो जाएगी। बाकी वोकल पहले noise के मुकाबले बहुत ज़्यादा साफ़ हो गई है। अगर इस वोकल के अंदर अगर थोड़ा गेन लेवल कम रखा होता शायद इतनी noise नहीं आती। गेन लेवल थोड़ा सा ज़्यादा है इस सॉन्ग के अंदर, इस कारण से ये noise भी ज़्यादा कैच कर रहा है। अगर मैं बात करूं आपकी नॉर्मली vocals बिल्कुल हल्की हल्की होती है बीच बीच में, यानी कि ये पूरा नीचे से लेके ऊपर तक टच कर रही है, इतनी नहीं करनी चाहिए थी क्योंकि थोड़ा थोड़ा बीच बीच में बराबर भी है, पर किसी किसी जगह के ऊपर ऊपर बहुत ज़्यादा जा रही है। तो ये थोड़ा बहुत Interface का और Mic का भी फ़र्क पड़ता है। और ये जो recording है ये I think mono के Mic से की हुई है I think. और जो recording थी यू एम टू जो बिल्कुल स्टार्टिंग वाला आता है पैंतीस सौ के आसपास, उससे की हुई थी। बाकी जो एरिया है वो बहुत ज़्यादा नॉइसी था, वहाँ से उन्होंने recording भेजी थी तो मैंने थोड़ा क्लीन कर दिया, बाकी एडिटिंग करके साफ़ हो जाएगा। और बाकी थोड़ा आगे भी आपको चेक करा देता हूँ। यहाँ पर खाली पार्ट है, noise सुने आप।
नहीं लड़ेगा नहीं तू लड़े लड़े
और अब नीचे चेक करते हैं।
नहीं लड़ेगा नहीं तू लड़ेगा।
अगर आपको ये भी vocals की थोड़ी सी noise हटानी है बिना आपको डी noise करे, थोड़ा बहुत हट जाएगा, पर उसके लिए आपको ई क्यू करना पड़ेगा। डबल क्लिक करेंगे, इसको ट्रैक में लेके जाएंगे। अब यहाँ पर मैं एक ई क्यू ले लेता हूँ।
ई क्यू मेरा कहाँ चला गया? अब इसके अंदर पहले देखेंगे कि noise है कहाँ पर। मैं इतना सा एरिया सेलेक्ट कर लेता हूँ जिसके अंदर noise सिर्फ सुनाई देगी। अब आप देख सकते हैं कि noise यहाँ पर है। ये है विसल जैसी साउंड, ये है noise और ये है रात की recording I think, इसलिए रात को ये जो आवाज़ आ रही है वो रात को ही आती है, जो मेरा अनुमान है, और इसी से ये noise बन रही है। थोड़ा सा हटा दिया, बस हल्का सा noise हटाया है क्योंकि vocals पे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ने वाला है। पर जब एडिटिंग हो जाएगी, रैप वोकल है, ज़्यादा कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ेगा, I know. अभी थोड़ा सुनते हैं।
रियलिटी में आई है मेकअप मुकअप लड़के भी सारा दिमाग ही नहीं। लड़ेगा तू लड़ेगा।
और ये चीज़ आप थोड़ा सा दूसरी जगह से भी हटा सकते हैं। मान लीजिए मैंने यहाँ पर एक limiter लिया है, limiter के अंदर भी noisegate मिलता है, मैं उस noisegate को अटैच कर लेता हूँ। अब मैं इस ई क्यू को बंद करता हूँ और जस्ट उतने ही पार्ट को noise को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब हम देखते हैं क्या होता है। यहाँ noise है, noise.
लड़ेगा।
अब मैं इसको ऑन करता हूँ, थ्रेशोल्ड ऊपर किया और गेन को थोड़ा पीछे लेके आए, आधे से भी पीछे।
लड़ेगा तू लड़ेगा।
आप देख सकते हैं कि इधर नीचे वाला जो पार्ट है वो सारा का सारा अब डीनॉइस हो गया।
लड़ेगा तू लड़ेगा। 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 लड़ेगा तू लड़ेगा।
थ्रेशोल्ड को ज़्यादा नहीं छेड़ना, थोड़ा सा ही, लगभग 23, 22 तक माइनस, वो भी ध्यान रखना, माइनस ट्वेंटी टू, ट्वेंटी थ्री,
लड़ेगा तू लड़ेगा।
बस ये इतना सफिशिएंट है। बाकी एडिटिंग के वक्त जब आप Music के साथ एडिटिंग करोगे आपको पता लग जाएगा।
आइए बटाइए रियलिटी में आइए मेकअप मुकअप लड़के भी सारा दिमाग ही नहीं।
लड़ेगा जाके बड़ों को सुनाइए बटाइए रियलिटी।
अभी एडिटिंग होने के लिए ठीक है, पहले से बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ गया। मैं उम्मीद करता हूँ आपको पता लग गया कि noise आप कैसे हटा सकते हैं अपने vocals के अंदर। तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कर देना। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी और हैव अ नाइस डे. जय हिंद।
देखो बॉर्डर की जंग ने खाली की कितनों के घर, लोग झूठी खबर पढ़ते झूठ लिखते editor, जिनके साथ ना इंसाफी होती कभी ना दिखते टीवी पर। अगर गुरु खबर लिखे उगलेगा जहर। जब तक मैं नादान था ना पैसों की जरूरत थी, पर अब है सुकून ने मुझे बाकी पैसा गाना।